Hey guys, this is Ujjwal Kumar Sen and you're watching Ujjwal Kumar Sen YouTube channel. So guys, आज का टॉपिक क्या है? 50 lakhs per year before I turn 30। कैसे होगा? How is it possible? तो ये वीडियो सबके लिए है, चाहे आप 10th class में हैं, 12th class में हैं, बीटेक कर चुके हैं, बीटेक कर रहे हैं, 15,000 का नौकरी कर रहे हैं, 20,000 का नौकरी कर रहे हैं, आपका एज 25 ईयर्स हो चुका है, सबके लिए है। तो आप किसी भी कैटेगरी में हैं, आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और लास्ट में बात जरूर करूंगा मैं, क्या पैसा सब कुछ होता है, कहाँ तक आपको पैसा हेल्प कर सकता है और इंडिया में अच्छे से लाइफ जीने के लिए कितने पैसा का रिक्वायरमेंट है according to tier of city you are living और you wanted to live, right. So let's get started, right. देखिए, अगर पहले बोलोगे क्या 50 लाख पर ईयर इंडिया में कमा रहे हैं बंदे, हाँ, लेकिन कंपैरिजन में जो हमारे इंडिया के पॉपुलेशन है, लोग रहते हैं, उससे कंपैरिजन में बहुत कम परसेंटेज है। इंडिया में लगभग 3-3.5% क्या है, इनकम टैक्स भरते हैं हर साल। मतलब 96.5% अबाउट वो 2.5 लाख से वो पैसा नहीं कमाते हैं अकॉर्डिंग टू डेटा, वो इनकम टैक्स नहीं भरते हैं। 3.5% के आसपास लोग क्या भरते हैं, इनकम टैक्स भरते हैं। 2.5 लाख पर ईयर की बात कर रहा हूं मैं, तो 50 लाख पर ईयर वाले बहुत कम होंगे, वेरी वेरी लेस, पॉइंटों में होंगे, 0.5% और 0.4% के आसपास। मैं भी शायद मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, बट एग्जैक्टली बताना मुश्किल है, बट बहुत कम होंगे, राइट, बट हैं डेफिनेटली। तो जो हैं, क्या उनके पास कोई स्पेशल चीज़ है? नहीं, कुछ जो आपके पास है लगभग उनके पास वही होगा, लेकिन उन्हें कुछ सिस्टम को बिल्ड किया है, कुछ काम कर रहे हैं, राइट, उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, 50 लाख पर ईयर कमाना है तो आपको क्या करना होगा, बिग एमएनसी में जॉब करना होगा। तरीका, पहला तरीका, एक तरीका ये है। दूसरा तरीका क्या है, आपका खुद का बिजनेस होना चाहिए। दो ही तरीका है। और आप अगर गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं तो लाइक इम्पॉसिबल, अगर अनटिल अनलेस आप किसी बड़े पोस्ट पर नहीं हो तो लाइक इम्पॉसिबल, मतलब प्रेसिडेंट हो तो काम बन जाएगा, लेकिन कितने प्रेसिडेंट हैं मैं उस पर बात ही नहीं करूंगा। इंडिया में एक ही प्रेसिडेंट होंगे ना, वही 5 साल में चेंज होते हैं, तो मतलब स्टेबिलिटी तो है ही नहीं, <laughs> राइट। तो भाई साहब बिग एमएनसी होना चाहिए या फिर बिजनेस होना चाहिए। यहां से आपका जो रास्ता है 50 लाख का वो पूरा हो सकता है। अब देखिए, हम बात करेंगे 10th class से पहले बिग एमएनसी में कैसे जाएंगे आप, या फिर बिजनेस खोलने के लिए कोई पढ़ाई लिखाई की जरूरत नहीं पड़ता है, टू बी ऑनेस्ट, लेकिन बिजनेस खोलने के लिए ये बहुत जरूरी है। Because मेरे गांव में एक बंदा है जो 8 पास है, 8th पास है, लेकिन he is one of the richest person in my village. मतलब करोड़पति से, मतलब काफी अच्छा पैसा, करोड़पति तो मैं नहीं बोलूंगा, उससे पैसा कमा लिया उसने, राइट। सो इसका मतलब ये नहीं सारे कर पाएंगे, <laughs> मेरा बोलने का मतलब कर सकते हैं, राइट। ये थोड़ा समझिए अच्छे से आप।
मतलब पूरा चीज़ों को समझना है हमें, एजम्पशंस नहीं करना है, एज्यूम नहीं करना है चीज़ों को। भाई 2 + 2 = कितना होगा हमें पता होना चाहिए, एज्यूम नहीं करना है हमें, because mathematics नहीं चल रहा है यहाँ पर जो हम क्लास में पढ़ते हैं, यहाँ पर रियल लाइफ चल रहा है। सो बिग एमएनसी आने के लिए क्या चाहिए आपको पहले बता देता हूँ। अगर आप 10th class में हैं तो आप क्या करिए, 12th करिए साइंस से। मैं साइंस की बात करूंगा because मैं साइंस से बिलोंग करता हूं, मुझे इसका रास्ता पता है, राइट। तो मैंने देखा है बंदों को जाते हुए, राइट। बहुत सारे मेरे नोन कमाते भी लगभग इतना, ज़्यादा भी कमाते हैं, कुछ लोग मेरे नोन हैं जिन्होंने रास्ता को अपनाया है, राइट। अच्छा, 12th class 10th class आपने 12th class आपने पास आउट किया। सबसे सिंपल तरीका क्या है, आप आईआईटी करिए, आईआईटी जी एग्जाम दो आप, राइट। उसके थ्रू से क्या करो आप, आईआईटी में एडमिशन लो, जी एग्जाम होता है, आईआईटी में एडमिशन लीजिए, अगर मिलता है तो आपके लिए रास्ता क्या हो जाएगा, थोड़ा आसान हो जाएगा। Because आपका टारगेट क्या है, टर्निंग 30 से पहले, अभी आपको तुरंत नहीं चाहिए, तो आपको रास्ता आसान हो जाएगा। Because average में आईआईटीएन का पैकेज जो अच्छे कॉलेज होते हैं ठीक ठाक ब्रांच के, एवरेज का पैकेज लगभग 12, 13, 15 लाख के आसपास है, राइट। सो ये चीजें मतलब ये आपके पास एक रास्ता है, this is one of the way जो बता दिया। अच्छा, मेडिकल की बात करते हैं, एम्स दो, राइट, मतलब बायोलॉजी की एम्स क्रैक करो, आप डॉक्टर के जॉब लो, बाहर जाओगे और पैसा है, इंडिया में ठीक ठाक पैसा है, not bad, अच्छा पैसा है, राइट। नेक्स्ट, अब बात करते हैं जो आर्ट्स वाले हैं। आर्ट्स वालों के लिए भी मेरे पास तरीका है। कॉमर्स वाले उनके पास क्या है, सीए क्वालिफाई करिए, आगे जाइए। आर्ट्स में जो है और बाकी जितने भी हैं, चाहे आईआईटीएन है, एनआईटीएन है, कोई भी है, सबके लिए वो प्रोसेस क्या लागू होता है। वो क्या है, आप कोई बड़ा कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन क्रैक करो, try to crack any big competitive examination. UPSC है तो बहुत बढ़िया है, अगर स्टेट पीएससी में अच्छे रैंक आ रहा है तब भी बढ़िया है। आजकल मैं देख रहा हूं बच्चे उनसे पढ़ना चाहते हैं ज़्यादा, हालांकि पढ़ाना आपको आना चाहिए, टीचिंग की बात कर रहा हूं मैं, तो आप अपना कोचिंग खोल सकते हो, आप किसी कोचिंग में पढ़ा सकते हैं कुछ ईयर्स, उसके बाद आप ऑनलाइन अपना कोचिंग खोल लो, बढ़िया चलेगा, लोगों की हेल्प करोगे और खुद के पैसा, ये तो आराम से हो जाएगा। मैं आपको सिंपल हिसाब भी दिखाऊंगा आपको, राइट, because exactly हम यही कर रहे हैं फिलहाल, बट हम थोड़े से अलग तरीका काम कर रहे हैं, हम पैसे के से नहीं भाग रहे हैं इतना, पैसे में चाहिए because teacher को हमें पैसे देना होता है, बट मैं आपको बता सकता हूँ जो हम स्ट्रेटेजी अपना रहे हैं काफ़ी साल से और हमारे लिए काफ़ी सक्सेसफुल रहा स्ट्रेटेजी, राइट। मतलब it's been around 3-4 years we are implementing this. क्या करना है आपको, आप पहले पढ़ाइए किसी जगह पर कोचिंग सेंटर में, आप अपने कंसेप्ट को अच्छे करो, समझो चीज़ों को, क्या साइकोलॉजी है समझो थोड़ा सा, स्टूडेंट क्या चाहते हैं, क्या उनके प्रॉब्लम है, उस पर क्या करिए, आप एक अपने वेबसाइट लॉन्च कर दो, इन्वेस्टमेंट थोड़ा है डेफिनेटली, वेबसाइट लॉन्च करिए, जिसके जरिए क्या करिए, आप अपने कोर्सेज सेल करना शुरू करिए, राइट। कोर्सेज सेल करना शुरू करो, मतलब क्या है, आप जो कोर्स कोचिंग में 1 लाख का है, अगर आप ऑनलाइन 10,000 का देते हो, राइट, 1 लाख हो रहा है ना, हाँ, 10,000 देते हो, तब भी आपके लिए प्रॉफिटेबल है। अब 50 लाख पर ईयर मतलब क्या है, 5 लाख, मतलब 4 लाख समथिंग, लेकिन चलो टैक्स नहीं का, चलो 5 लाख मानते हैं पर ईयर, पर आपका पर मंथ कमाना होगा 50 लाख पर 5 लाख पर मंथ आपको मैं हिसाब लगा लेता हूं। तो आप कमाना कितना चाहते हैं, 5 लाख, 5 लाख हो गया ना पर मंथ। तो आप डिवीजन कर दो 10,000 से, राइट। 50 स्टूडेंट्स अगर आपके पास आ गए महीने का, तो आप 5 लाख कमा लोगे पर मंथ, राइट। और 50 आपका 50 मल्टीपल क्या होता है, 12, 600 स्टूडेंट आपके पास आ गए पूरे साल में, तो आप 60 लाख पर ईयर कमा लेंगे। लेकिन वो रेवेन्यू होगा, वो नेट अर्निंग नहीं होता है, राइट, रेवेन्यू होता है, उसमें टैक्स भी लगता है, गेटवे चार्ज भी लगता है। लेकिन ये आपको मोटा मोटा तरीका मैंने समझाने की कोशिश किया। आप सस्ता हुआ रखेंगे तो आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़ाना पड़ेगा। फिलहाल इंडिया में मुझे लगता है अगर आपके पास नॉलेज है, आपने कोई एग्जाम क्रैक किया हुआ है, स्टूडेंट्स आपको जानते हैं, ये सबसे बढ़िया बिजनेस नहीं बोलूंगा इसको, तरीका है बच्चों को हेल्प करने का। हमने एक स्टेप भी लिया ऐसे, हमने देखा कि भाई चलो इसको भी हम चेंज करते हैं। हमने क्या करा, एसएससी जेई मैकेनिकल का फ्री कर दिया, कोई पैसा नहीं ले रहे हैं बच्चों से, कंप्लीटली फ्री। मतलब जैसे कोचिंग में पढ़ाया था, कोचिंग को टीचर को हमने उठाया, बोले भाई पढ़ाओ, फ्री कर दिया हमने। ये हमारा स्ट्रेटेजी है सोसाइटी को देने का। आप बोलोगे पैसे कैसे कमाओगे? भाई साहब पैसे ऐड से पैसे थोड़ा आ जाएंगे यूट्यूब के, और आपका हमारा टेस्ट सीरीज चलता है, उसमें काफी बच्चे हमारे पास, उसमें पैसा आ जाएगा, जो मुझसे पैसे कमा लेंगे यहाँ पर दे देंगे टीचर को, और आप लोग को फायदा मिलेगा जो बच्चे पढ़ रहे हैं। आगे हम गेट के भी करेंगे मैकेनिकल का, because already मेरे वीडियो से काफी अच्छे बच्चों का रैंक आया है, राइट, तो हम ये करना चाह रहे हैं। तो आप लोग ऐसे स्टडी लगा सकते हो, पैसे तो आएगा, प्लस आप लोगों को हेल्प कर रहे हैं। Because सोचो यार कितने बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं 1 लाख हर साल सैलरी का, और खाना पीना का अलग से, दिल्ली इस जगह में रहोगे यहाँ पर भाई खाने पीने का 1 लाख चला जाएगा, 2 लाख एक साल का, और एक साल कोचिंग लेने के बाद कौन सा सब बच्चों का होता है यार, सब 2 साल 3 साल 4 साल लगे हुए हैं गवर्नमेंट जॉब निकालने के लिए, because competition इतना बढ़ता जा रहा है, ये सच है। तो भाई साहब ये एक तरीका जो बता दिया जिससे आप क्या कर सकते हैं, 50 लाख पर ईयर कमा सकते हैं। तो एमएनसी में जाएंगे आप आईआईटी के जरिए तो आप 50 लाख पर ईयर आराम से कमा सकते हो। आराम से मतलब ध्यान सुनना, because मैं फिर से क्यों बता रहा हूँ, बहुत से लोग क्या करते हैं आराम से मतलब चलो भाई कुछ काम नहीं करेंगे 50 लाख पर ईयर आएगा। नहीं भाई ऐसा नहीं आएगा।
आपको मेहनत तो करना होगा। Even after earning 50 lakhs per year you have to put effort, even more effort, because आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़ जाता है जिस कंपनी में काम करते हैं, because company आपको इतना पैसा पे कर रही है। एज सिंपल एज that. हमें इस बात को समझना चाहिए, right? Because it's not like that कि आजकल एंटरटेनमेंट हमें सेकेंडों मिलता है, मज़ा आता है, लेकिन ऐसा लाइफ नहीं है। लाइफ थोड़ा डिफरेंट है यार, थोड़ा सा पैसेंस लेके काम करना पड़ता है। बट इसने क्वेश्चन पूछा, मैंने जब देखा इसका बिफोर I turn 30, तो मैंने देखा कि ना, इस बंदे ने कुछ तो प्लान किया है, तब मैं इस टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूं। तो I hope so this one is clear, आपके लिए क्लियर हो चुका है, right? Is it clear? I hope so. चलिए अब गाइस बात करते हैं किसके बारे में, बिजनेस के बारे में, कि बिजनेस कहाँ शुरू करें। एक तो मैं बता चुका हूं, एक तो का बिजनेस नहीं बोलूंगा, सोशल सर्विस बोलूंगा, because business बोलूंगा तो अच्छा नहीं लगेगा, because business is different thing, right? Coaching बोलूंगा अच्छा रहेगा, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बोल दूंगा अच्छा होगा, ई लर्निंग प्लेटफॉर्म बोलूंगा अच्छा रहेगा। सो नहीं तो कुछ टीचर ना मतलब मुझे फिर बोलेंगे बिजनेस कर दिया आपने, तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता। चलो बिजनेस की हम बात करते हैं। देखिए आपने देखा होगा आजकल बहुत ई कॉमर्स वेबसाइट आगे आ गए, फ्लिपकार्ट अमेजन छोटे से शुरू हुए थे, आज कहाँ पहुंच गए, राइट? तो आप सेम टू सेम करेंगे चलाना मुश्किल है। आपको थोड़ा सोचना होगा कि क्या और रिक्वायरमेंट है लोगों का, कैसे मैं इंटरनेट के जरिए लोगों के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूं या फिर किसी और जरिए। उस हिसाब से बिजनेस को आप बनाओ और बिजनेस शुरू करो। बहुत सारे होलसेल का बिजनेस शुरू कर रहे हैं नेट पर, होलसेल कपड़े का, होलसेल खाने पीने चीजों का, इवन वेजिटेबल्स का। आप अपने गांव शुरू कर सकते हो। तो बिजनेस अगर आप करेंगे तो अगर अच्छे से बिजनेस करते हो सही नियत के साथ, शॉर्ट टर्म गेन नहीं करना, आपको लॉन्ग टर्म चलना है। एग्जाम्पल देता हूं, शॉर्ट टर्म मतलब क्या, लोग सोचते हैं एक बंदे से ही 1 लाख कमा लूं, तो भाई वो बंदा आपके पास जिंदगी कभी नहीं आएगा अगर आपने गलत कमा लिया। और ऊपर से एक मतलब जिसको मिलेगा बोलेगा मत जाना वहां पर, मत जाना वहां पर, तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव मार्केटिंग आपका होगा। तो आप बिजनेस अगर कर रहे हैं तो हमेशा प्लान करिए मोर लाइफ्स को टच करने के लिए। You have to touch more life. जितने बड़े बिजनेसेस हैं वो क्या कर रहे हैं, चाहे आप टेलीकॉम इंडस्ट्री बताओ बोलो, चाहे आप खाने पीने का इंडस्ट्री बोलो, चाहे आप होटल चेन की इंडस्ट्री बोलो, चाहे आप मोबाइल इंडस्ट्री बोलो, वो क्या कर रहे हैं, मोर लाइफ को टच करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब हर घर में होने का कोशिश कर रहे हैं। चाहे आप डिश सर्विस बोलो, टीवी वाला जो आता है, चैनल्स वगैरह आते हैं, वो क्या कर रहे हैं, हर लाइफ को टच करते हैं। वो क्या करते हैं, उनसे फिर थोड़े थोड़े पैसे कमाते हैं। बड़े बिजनेस क्या करेंगे, भाई हम एक बंदे से सिर्फ 1 रुपया कमाएंगे, लेकिन 1 लाख बंदों को हमारे सर्विस मिलना चाहिए। कमाई तो वही है, 1 लाख है। समझ पा रहे हो क्या बोल रहा हूं मैं? तो कमाई तो वही है, 1 लाख आ रहा है ना। तो आप 1 लाख बंदों से कमाओगे तो लोगों को क्या मिलेगा, रीजनेबल, सुपर रीजनेबल प्राइस में सर्विस तो मिलेगा, प्लस वो क्या होंगे, वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग होगा, राइट। तो अगर आप देखिए बिजनेस, मैं बताऊं आपको टू बी फ्रैंक, बिजनेस सबके बस की बात नहीं है। जिसका मतलब आप नहीं, मैं नहीं बोल रहा हूं आप नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं, सब नहीं कर सकते हैं बता रहा हूं। आप तो कर सकते हैं, मुझे पता है, अगर आप करना चाहेंगे तो। सब नहीं करना चाहेंगे because business में टाइम देना पड़ता है, मेहनत करना पड़ता है। लेकिन अगर आपको कुछ बड़ा अचीव करना है, रियली में सोसाइटी को हेल्प करना है, तो बिजनेस का ऑल्टरनेटिव मेरे हिसाब से कुछ और खास है नहीं। हाँ, एक और है, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में जा सकते हैं, आईएएस क्वालिफाइड फिर जा कर सकते हो, उसमें लोगों की हेल्प कर सकते हो। बट बिजनेस से आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हेल्प कर सकते हो, सिर्फ इंडिया नहीं, पूरे वर्ल्ड में कहीं पर भी। बिल गेट्स को देखो, लगभग हर जगह पर वो हेल्प कर रहे हैं, उनके foundation. But it takes time, time लगता है इन चीज़ों को करने के लिए, तभी तो इनका वैल्यू है। मैं हमेशा इसलिए आप लोगों को बोलता हूं, जिस चीज़ों को करने के लिए सबसे ज़्यादा टाइम लगता है उसका वैल्यू उतना ज़्यादा होता है। As simple as that. Because सारे बंदे उस चीज़ों को नहीं कर सकते, because इतना टाइम लगता है, इतना एफर्ट लगता है, right. I hope you are getting me. So guys, ये चीज़ें था जो क्लियर करवा दिया मैंने। और एक तरीका है जो आपको बताऊंगा, चाहे जॉब करो या फिर उसके बाद बिजनेस भी कर सकते हो। क्या है, आप मान लो बहुत सारे बोलेंगे सर मैं तो कम सैलरी मुझे मिल रहा है, मुझे ये सब नहीं पता लगा क्या है क्या नहीं है, मैं क्या करूंगा, मेरे बारे में कुछ बोलो। क्योंकि जिस बच्चे ने मुझे क्वेश्चन पूछा था वो जस्ट बीटेक पास आउट है, जॉब उसको मिल नहीं रहा है because of current condition, और उसका सैलरी कितना मिलेगा अगर आगे मिलेगा तो 15,000 के आसपास मिलेगा। वो कैसे पहुंचेगा भाई, 15,000 पर मंथ से लेके लगभग 4 lakh something per month. That is the biggest challenge. तो उसको क्या करना होगा, उसके पास भी रास्ता है। क्या करना होगा उसको, आप या तो बिजनेस में घुसना होगा, थोड़ा टफ है उसके लिए because business में इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ता है और सबसे बड़ा जबरदस्त थिंकिंग की जरूरत पड़ता है, वो थिंकिंग आना मुश्किल है थोड़ा सा अभी, राइट। तो क्या करेगा, मतलब पॉसिबल तरीका, ये तो भाई साहब थोड़े से एक्सेप्शनल होता है, बट पॉसिबल तरीका क्या है, उसको क्या करना होगा, अब चूज करना होगा फील्ड कि मुझे गेट में जाना है या फिर मुझे एमबीए में जाना है, मतलब गेट करना है या फिर एमबीए करना है। अगर आपका टीचिंग में इंटरेस्ट है, गेट में अच्छा रैंक लाओ, कैट में अच्छा रैंक लाओ। गेट में अच्छा रैंक लाओगे हमें कांटेक्ट करना, हम कुछ आपको काम दिला देंगे। अभी हमने हायर किया है, 100 के आसपास रैंक है, उसको हमने हायर किया तो आपको हम काम दिला देंगे, हमारे पास है वैकेंसी, अच्छा रैंक लाना पड़ेगा, मतलब 100 के आसपास, राइट। और कैट में अच्छा रैंक लाओ तो आपका आईआईएम में एडमिशन मिल जाएगा, अच्छे परसेंटेज आएगा, आईआईएम में एडमिशन मिलेगा। तो आईआईएम से अगर आप एमबीए करते हैं तो आप टीचिंग में दोनों में जा सकते हैं, एमटेक भी कर सकते हो आईआईटी से, फिर पीएचडी कर सकते हो, बाहर जा सकते हो, राइट। क्या लिख रहा हूं मैं, इसको ठीक करता हूं मैं, तो बाहर जा सकते हो, अब दोनों के तरीके से बाहर जा सकते हो। मैं प्लेसमेंट बताऊंगा थोड़ा सा, आप समझना अच्छे से, राइट।
राइट। देखिए एमबीए के बाद जो एवरेज पैकेज है, अगर मैं आईआईएम अहमदाबाद की बात करूंगा, एवरेज अगर सब आईआईएम को ले लेंगे, बड़े बड़े आईआईएम को, तो एवरेज पैकेज I think 18 lakh 19 lakh का एवरेज पैकेज होगा। अहमदाबाद का लगभग 20-22 लाख का एवरेज पैकेज। एमटेक बाद जो बड़े एमटेक कॉलेज है जहाँ प्लेसमेंट जिसका हो गया है, 8 लाख 9 लाख का पैकेज लगभग लगेगा, राइट। बट एमबीए में ज़्यादा खर्चा है, एमटेक में कम खर्चा है। बट अगर आप अच्छे रैंक लाते हो और एमटेक कर लेते हो अच्छे कॉलेज से, फिर आप अगेन टीचिंग में जा सकते हैं। कंपटीशन एग्जामिनेशन के टीचिंग में पैसा ज़्यादा है because लोग उसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए राजी हैं, सबको गवर्नमेंट जॉब चाहिए। इसीलिए अगर आपको पढ़ाने का मन नहीं है तो आप पीएचडी कर लो और बाहर चले जाओ, अच्छा पैसा है। मेरे कुछ नोन यूएसए में वो अच्छे काम कर रहे हैं। उसके बाद एमबीए के बाद इंडिया में रह सकते हो या फिर बाहर जा सकते हो। यहाँ पर बिजनेस बता रहा हूँ, देखिए एक तो यहाँ पर क्या आप पीएचडी करके अच्छा बिजनेस कर सकते हैं, राइट। उसके बाद क्या है आपका, मतलब कोई रिसर्च फील्ड में रिसर्च करा, कुछ निकाला, लोगों को हेल्प करने की कोशिश किया, लोगों को हेल्प करा, मतलब क्या बिजनेस बना दो उसको, सिंपल सी बात है। उसके बाद क्या है, ये खत्म हो गया भाई, नया लाना पड़ेगा मुझे। कैट एमबीए कर लिया आपने, जॉब करा, जॉब करो उस फील्ड में जिस फील्ड में आपको इंटरेस्ट है, you have interest in that field. और उसके बाद क्या करो, अपना बिजनेस शुरू करो या फिर उस फील्ड में आप कंटिन्यू करो जॉब को, तो आपका पैकेज अच्छा हो जाएगा, 50 लाख तो पहुंच ही जाओगे मेरे हिसाब से, मतलब पॉसिबल है, it is very much possible. जो गेट के लिए पढ़ाते हैं, अच्छे कोचिंग में पढ़ा रहे थे, अभी तो कोचिंग बंद सारे, तो average package I don't think so, जो अच्छे सुपर कोचिंग है उनमें 1 करोड़ से कम का एवरेज पैकेज होगा उनका, I don't think so less than 1 crore एक साल का, not I mean इससे कम नहीं है, राइट। मेरे को अच्छा खासा सैलरी मिल रहा था तो वो तो और पॉपुलर है, <laughs> राइट। तो I am not IAS qualified, but वो तो सारे IAS qualified होंगे मेरे हिसाब से। तो अगर आप सिंपल कैट के थ्रू से भी काफ़ी अच्छा खासा पैकेज है, भाई साहब बताए तो पर आवर कितना सैलरी मिलता है अच्छे जो पढ़ा रहे हैं, मतलब अच्छे कोचिंग ऑफलाइन कम से कम 12-15 हज़ार भी है, कम से कम नहीं है, 12 मतलब 12,000 15,000 पर आवर भी है, और एवरेज लगा लो 7-8 हज़ार एवरेज पर आवर, बट वो यहाँ पर डालना होगा उस तरह का पैसा लेने के लिए, राइट, तभी लोग देंगे आपको पैसा ना। सो गाइस ये था मुझे बताना था आपको, I hope so I have covered all things. कोई क्वेश्चन आपका और है, आप चाहते हो मैं वीडियो बनाऊं उस पर इस तरह का, ताकि आपको प्रॉपर नॉलेज मिले, तो आप मुझे नीचे जरूर जब कमेंट में बताएं। मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और उसका लिंक, सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you very much. और एक वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को जरूर शेयर करें जो इस तरह का थिंकिंग रखते हैं, कुछ बड़ा करना है। Even you belong to average college you can do it, because I am from very average college to be honest, right. अगर मैं कर सकता हूँ कुछ चीज़ें, आप भी कर सकते हो, that is 100%। Because छोटे में यार मैं बहुत छोटे मोटे बिजनेस करता था, लाइक सेलिंग वेजिटेबल्स, राइट। अब I am doing all this things, so अगर मैं कर सकता हूँ आप भी कर सकते हैं, no problem in that, right. और एक गाइस बताना था मैं, सब्सक्राइब करो चैनल को। अगर आप नोटिफिकेशन चाहते हो डायरेक्टली ऑन टेलीग्राम तो उसका लिंक भी डाल दूंगा मैं फर्स्ट कमेंट में, उसको जरूर सब्सक्राइब करें, मतलब जरूर उसको ज्वाइन करें आप, राइट, व्हाटएवर जो भी है, right. So guys thank you very much, bye bye, see you soon, God bless you all, thank you.